Welcome to RSP world. ज्योतिष, आध्यात्म, vastu, feng shui, colour and stone therapy की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी ऑन कीजिए। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, कमेंट में अपनी बात जरूर लिखें। Thank you.
नमस्कार दर्शकों, मैं रवि पवार एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे चैनल आरएसपी वर्ल्ड पर। और जन्म कुंडली देखना कैसे सीखें, इसी सीरीज का उन्नीसवां पार्ट आज हम आपके लिए लेकर आ रहे हैं, तो देखिए इसे और सीखिए। तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ सूर्य से ग्रह का अस्त होना ये क्या होता है। देखिए, मैंने पिछली वीडियो में आपको एक चीज़ बताई थी कि सूर्य, बुध और शुक्र ग्रह जो है सूर्य के सबसे ज़्यादा पास में होते हैं, इसलिए अस्त हो जाते हैं। मैंने एक शब्द अस्त का वहाँ पे यूज़ किया था, आज उसी शब्द को मैं आपको समझाऊंगा। ये मैंने आपके सामने दो नोट रखे हुए हैं, तो इसमें से मैं पहला नोट आपको समझाता हूँ, समझिएगा ध्यान से। ये देखिए, यहाँ पे मैंने लिखा है सूर्य से ग्रह का अस्त होना। अब समझ जाइए अस्त होना क्या होता है। सूर्यास्त समझते हैं ना आप, सूर्य का अस्त, सूर्यास्त मतलब क्या? सूर्य का चले जाना, मतलब कि अस्त हो जाना, यानी कि किसी चीज़ का धीरे धीरे करके बंद हो जाना, पूरा बंद हो जाना, अस्त हो जाना। तो सूर्य का, सूर्य से ग्रह का अस्त होना। अब यहाँ पे इसका क्या मतलब हुआ कि सूर्य खुद भी एक ग्रह है और आठ दूसरे ग्रह भी हैं सूर्य के अलावा, तो उन आठ ग्रहों का सूर्य से अस्त हो जाना मतलब बंद हो जाना। अब ये किस प्रकार होता है तो समझिए, यहाँ पे मैंने लिखा है सूर्य ग्रह के अंदर बहुत ज़्यादा ही प्रकाश और आग है, इसलिए इसके निकट कोई भी ग्रह अगर जाता है तो सूर्य उसे अस्त यानी कि उस ग्रह की डिग्री शक्ति, अब समझिए, या तो उस ग्रह की डिग्री या उस ग्रह की शक्ति को जीरो कर देते हैं। अस्त कर दिया मतलब बंद कर दिया ना, तो जीरो कर दिया। सूर्य ने सभी ग्रहों को एक निश्चित सीमा की डिग्री दी हुई है। डिग्री मैं आपको समझा चुका हूँ, जीरो से तीस डिग्री होती है। तो सूर्य ने क्या किया हुआ है, यहाँ पे सभी ग्रहों को अपने पास बुलाकर एक दिन एक मीटिंग करके बोल दिया था। मैं उदाहरण दे रहा हूँ आपको कि अगर आप मेरे इतने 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 करीब आ जाओगे तो मैं आपको अस्त कर दूंगा, और इस डिग्री से ज़्यादा दूर रहोगे तो अस्त नहीं करूंगा। तो बिल्कुल आप सोच समझ के मेरे पास आना कि आपको अस्त होना है कि नहीं होना है। ये मैंने आपको इसी तरीके से समझा दिया। तो यहाँ पे सभी को एक निश्चित सीमा की डिग्री दी हुई है और कहा हुआ है कि यदि इससे अधिक मेरे पास आने पर मैं आपको अस्त कर दूंगा। कुंडली में सूर्य जहाँ पर बैठते हैं उस भाव से उस भाव में बैठे ग्रह को और एक भाव आगे को और एक भाव पीछे को, पीछे बैठ, पीछे वाले भाव में बैठे ग्रह को अस्त कर देते हैं। पूरी कुंडली में बैठे ग्रह को नहीं करते हैं। देखिए जहाँ भी, जैसे ये मैं समझा देता हूँ, इस कुंडली में समझिए, अगर सूर्य यहाँ बैठे हैं, देखिए पहली कुंडली में सूर्य यहाँ बैठे हैं, ये कुंडली का दसवां घर है, आपको पता चल ही गया होगा अभी तक तो। तो यहाँ बैठे हैं तो दसवें घर में कोई ग्रह बैठा है तो उसे अस्त करेंगे, एक घर आगे अस्त करेंगे और एक घर पीछे अस्त करेंगे और कहीं भी अस्त नहीं करेंगे। समझ गए आप? ये मैं आपको समझा रहा था। ऐसा नहीं है कि सूर्य यहाँ बैठे हैं तो वो बारहवें घर में भी अस्त कर रहे हैं, पहले में भी कर रहे हैं, दूसरे में भी, तीसरे में भी, चौथे में भी, सब में कर रहे हैं, ऐसा नहीं। जहाँ बैठेंगे वहाँ एक घर आगे एक घर पीछे, बस। उनका इतना भी तेज नहीं है कि पूरी कुंडली को अस्त कर दे वो, सिर्फ वो जहाँ बैठते हैं आगे पीछे और जहाँ बैठते हैं वहाँ करते हैं, ठीक है। अब देखिए मैंने यहाँ पे लिखा हुआ था कि पूरी कुंडली में बैठे हुए ग्रहों को नहीं, सॉफ्टवेयर से बनी कुंडली में लिखा आता है अ। जो सॉफ्टवेयर की कुंडलियाँ रहती है, पंडित और ब्राह्मण की कुंडली में कभी भी अस्त लिखा नहीं आएगा। जो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर या मोबाइल के सॉफ्टवेयर से बनी रहेगी उसमें ग्रह का नाम लिखा रहेगा, उसके जस्ट सामने अगर कोई ग्रह सूर्य से अस्त हुआ है तो वहाँ पे अ लिखा रहेगा शॉर्ट फॉर्म में और कोष्टक बना रहेगा। तो यहाँ पे अ शब्द नहीं लिखा होता है, ठीक है। यहाँ पे कुंडली में लिखा आता है अ, मतलब कि कोई ग्रह अस्त हो गया है, अन्यथा यानी ग्रह अगर अस्त नहीं हुआ है तो अ शब्द नहीं लिखा आता है। उसके बाद मैंने लिखा है कोई भी ग्रह जीरो डिग्री से अधिकतम तीस डिग्री तक ही चल सकता है। यह मैंने पहले वाली वीडियोस में आपको बता दिया है। इसी हिसाब से कोई भी ग्रह तीस डिग्री इंटू ट्वेल्व यानी कुंडली के बारह भाव में घूमता हुआ तीन सौ साठ डिग्री पूर्ण करता है अपनी। बारह घर में घूमेगा और तेरहवा घर तो कुंडली का है ही नहीं। अब देखिए सूर्य राहु व केतु को छोड़कर किसी भी ग्रह को अस्त कर सकते हैं, इन्हें नहीं कर सकते हैं। क्यों नहीं कर सकते हैं? क्योंकि ये छाया ग्रह हैं, छाया को अस्त कैसे करेंगे? छाया तो अस्त ही नहीं होगी, बाकी सबको कर देंगे। उल्टा राहु व केतु सूर्य व चंद्रमा के साथ बैठकर इन्हें सूर्य ग्रहण व चंद्र ग्रहण लगा देते हैं। सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण होता क्या है? राहु जब इनके साथ बैठ जाते हैं, कुंडली में बैठ जाते हैं, तो वहाँ पे सूर्य ग्रहण लगा देंगे, सूर्य के साथ बैठेंगे तो। राहु केतु में से कोई भी चंद्र के साथ बैठेगा तो वहाँ पे चंद्र ग्रहण लगा देगा। अब ग्रहण कब लगेगा? जब साथ में बैठेंगे तो ही लगेगा, सामने दृष्टि से देखेंगे तो नहीं लगता, ये आप समझ जाइए। ऐसा नहीं है कि राहु केतु अगर तीन तीन दृष्टि से देख रहे हैं तो वहां भी लगा दिया, नहीं, साथ में बैठेंगे मतलब उसे हम बोलते हैं युति। देखने को बोलते हैं दृष्टि और साथ में बैठने को बोलते हैं युति। वो मैं आपको आगे और वीडियोस में समझाऊंगा, तो सिर्फ वहीं पे ग्रहण दोष लगाएंगे, ठीक है।
उसके बाद मैंने क्या लिखा है कि सूर्य और राहु केतु को अस्त नहीं करते हैं, उल्टा राहु केतु इनको ग्रहण लगा देते हैं। अब देखिए मैंने यहाँ लिखा है सूर्य की तरफ से सभी ग्रहों को एक निश्चित सीमा की वाली डिग्री दी हुई है जो इस प्रकार है, यानी कि बताई हुई डिग्री से अगर एक डिग्री भी बढ़ गई तो सामने वाला ग्रह अस्त हो जाएगा। अब किसको क्या क्या डिग्री दी हुई है सूर्य ने मीटिंग करके वो सुन लीजिए। चंद्रमा को बोला है कि 12 डिग्री अगर मेरे आप करीब आ गए तो मैं आपको अस्त कर दूंगा, अगर आप 13 डिग्री तक हो तो आप अस्त नहीं हुए। उसके बाद मंगल को बोला है 17 डिग्री अगर करीब आ गए तो अस्त कर दूंगा, 18 डिग्री हो तो नहीं करूंगा। अब समझिए ये 17 मैंने लिखा है ना, तो कहीं भी अगर आपको जो सॉफ्टवेयर वाली कुंडली है उसमें अगर मंगल की डिग्री 1 से लेके 17 है तो समझिए मंगल अस्त हो गए, लेकिन 18, 19, 20, 22, 23, 25 लिखी है तो अस्त नहीं हुए। और खैर वहाँ पे अ तो आपको लिखा मिल ही जाएगा, तो आप उससे भी पहचान सकते हैं। यहाँ पे इतना कैलकुलेशन लगाने की ज़रूरत है नहीं आपको, सिर्फ आप तो अ देखिए और जातक का आगे कुंडली विश्लेषण कीजिए। उसके बाद बुध को बोला है तेरह डिग्री, तेरह डिग्री तक बुध बचे रहते हैं, आ, तेरह डिग्री पे अस्त हो जाते हैं, चौदह डिग्री तक बचे रहते हैं। गुरु को ग्यारह डिग्री दी हुई है, बारह डिग्री तक गुरु बचे हुए होते हैं। शुक्र को बोला है नौ डिग्री अगर आ गए आप मेरे पास तो मैं अस्त कर दूंगा, नहीं तो आप बचे रहोगे। और शनि को पंद्रह डिग्री दे रखी है, शनि को बोला है कि अगर सोलह डिग्री तक दूर हो तो ठीक है, अगर पंद्रह डिग्री पे आ गए तो मैं आपको अस्त कर दूंगा। तो देखिए बुध और शुक्र अधिकतर कुंडली में अस्त ही देखने को मिलेंगे आपको, क्योंकि सौर मंडल में यह दोनों ग्रह सूर्य के निकट होते हैं। मैंने पिछली वीडियोस में बताया था ना आपको, सबसे पास का ग्रह जो है वो बुध और शुक्र ही होता है, इसलिए कुंडली में भी आपको अस्त ही मिलेंगे। ठीक है, ये आप समझ गए। अब मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे प्रैक्टिकल समझाने की कोशिश करता हूँ, आप समझ जाएंगे। यहाँ पे मैंने चार लग्न कुंडली बनाई हुई है। तो ये देखिए, पहली कुंडली में मैंने सूर्य को दसवें घर में यहाँ बिठा दिया है, साथ में चंद्रमा को बिठा दिया है, उसके पिछले घर में शुक्र को बिठा दिया है और अगले घर में मंगल को बिठा दिया है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या हुआ है कि जो हमारे चंद्रमा हैं, ये देखिए आप इस इस चार्ट को साथ साथ में समझिए। मैंने क्या बोला था, बारह डिग्री, तो ये चंद्रमा बारह डिग्री के हैं यहाँ पे। अब मैंने देखिए यहाँ पे बताया था ना आपको, चंद्रमा अगर बारह डिग्री आ गए तो अस्त हो जाएंगे, तो चंद्रमा यहाँ पे अस्त हो गए। उसके बाद शुक्र, शुक्र को मैंने क्या बोला था कि नौ डिग्री करीब आ गए तो अस्त हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे अट्ठाईस डिग्री लिखा हुआ है मैंने शुक्र का, तो यहाँ पे एक कैलकुलेशन है, उस कैलकुलेशन से समझना पड़ेगा। देखिए साथ में बैठा ग्रह आपको जल्दी से समझ में आ जाएगा, लेकिन एक घर आगे का और एक घर पीछे का जो है वो वहाँ पे एक मैथमेटिक लागू हो जाता है, एक प्लस माइनस का सिस्टम, वहाँ से वहाँ वहाँ पे आपको समझना पड़ेगा कि कैसे अस्त हुए। उसके बाद वो बहुत एक बड़ा वीडियो बनेगा उसका, ये ग्रह का अस्त होना आपको कैसे निकालना है मैथमेटिक्स से, कैलकुलेटर से प्लस माइनस करके, वो एक अलग मैं वीडियो बनाऊंगा। अभी के लिए समझ लीजिए कि जो शुक्र देवता है वो भी यहाँ पे अस्त हो गए हैं। अब वो मैं जब डिग्री का वीडियो बनाऊंगा उसमें आप समझ जाएंगे। और आगे देखिए मैंने जो मंगल लिखा हुआ है, तो मंगल यहाँ पे क्या हुआ कि मंगल अस्त नहीं हुए, ठीक है। अब यहाँ पे आप समझिए कि मंगल की डिग्री तो मैंने चार डिग्री लिखी हुई है और मैंने आपको समझाया था कि सत्रह डिग्री तक अस्त हो जाते हैं, तो मंगल तो सत्रह के जो चार डिग्री है वो सत्रह के अंदर ही आई, तो फिर यहाँ पे अस्त क्यों नहीं हुए सर? तो मैं आपको आगे जो वीडियो बनाऊंगा ना उसमें बताऊंगा कि यहाँ पे मंगल क्यों नहीं अस्त हुए यहाँ पे, ठीक है। अभी के लिए तो अभी आप ये समझ लीजिए कि यहाँ पे मंगल अस्त हो गए हैं, बाकी सॉफ्टवेयर वाली कुंडली में आपको बिल्कुल देखने को मिल जाएगा, वहाँ पर अस्त लिखा रहेगा, ठीक है। अब मैं इस चार्ट को हटा रहा हूँ। अब यहाँ पर समझिए कोई ग्रह सूर्य से अस्त हुआ है या नहीं, इसका कैलकुलेशन बना हुआ है जो कि डिग्रियों के प्लस माइनस पर निर्भर करता है। मैं इसके बारे में एक और विस्तार और गहराई से वीडियो बनाऊंगा। आप सभी सॉफ्टवेयर में बनी कुंडली के अंदर देख सकते हैं, वहां पर आपको अ लिखाई देगा, बस वहीं से पता चल जाएगा आपको। अगर आपको प्लस माइनस में भी नहीं पढ़ना है, कुंडली उठाइए, अ देखिए, अ है तो अस्त है, नहीं है तो नहीं है, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे देखिए चार कुंडली बना दी है, तो मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि कौन सी कुंडली में अस्त हुए, कौन सी कुंडली में नहीं हुए। पहली कुंडली में चंद्रमा और शुक्र दोनों ही अस्त हो गए हैं, मंगल बच गए हैं, मंगल अस्त नहीं हुए। दूसरी कुंडली में चंद्रमा अस्त नहीं हुए हैं, ये रही आपकी दूसरे नंबर की कुंडली। ये देखिए, ये, ये सूर्य यहाँ बैठे, चंद्रमा यहाँ अगले घर में बैठे हैं, तो चंद्रमा अस्त नहीं हुए। उसके बाद तीसरी कुंडली में सूर्य के साथ तथा आगे पीछे के घर में कोई ग्रह ही नहीं है, इसलिए कोई अस्त नहीं होगा और केतु को वो अस्त नहीं कर सकते। ये ये कुंडली की बात कर रहा हूँ मैं। ये देखिए इसमें क्या हुआ, ये बैठे सूर्य, सूर्य के साथ केतु बैठे, सूर्य के साथ केतु के अलावा और कोई ग्रह नहीं है, केतु को वो अस्त कर नहीं सकते, मैंने आपको बता दिया। उल्टा यहाँ पे इस कुंडली में तो केतु ने यहाँ पर सूर्य ग्रहण दोष लगा दिया है। अब आगे वाले घर में देख लीजिए, कोई घर में कोई ग्रह ही नहीं है, पिछले वाले घर में भी कोई ग्रह ही नहीं है, तो यहाँ पे भी कोई अस्त करेंगे ही नहीं। जब ग्रह है ही नहीं तो किसे अस्त करेंगे, कुछ होना भी तो चाहिए अस्त करने के लिए। उसके बाद चौथी कुंडली समझिए, चौथी कुंडली में मंगल व बुध अस्त हैं और चंद्र व गुरु अस्त नहीं हुए हैं। अब देखिए चौथी कुंडली मैंने यहाँ पर ऐसी बनाई है कि मैंने यहाँ पे पांच पांच ग्रहों को एक एक साथ बिठा दिया है। आपके पास ऐसी कुंडली आएंगी बहुत सारी जिसमें पांच ग्रह छः ग्रह एक साथ ही बैठे होंगे, मेरे पास बहुत सारी आती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या कर दिया कि चंद्र, मंगल व बुध तो को यहाँ पे अस्त हो गए, ये मंगल अस्त हो गए, यहाँ पे बुध अस्त हो गए, लेकिन गुरु व चंद्र अस्त नहीं हुए। यहाँ पे एक ही घर में बैठे हैं, सूर्य भी साथ में बैठे हैं, फिर भी अस्त नहीं करें। तो वो जो डिग्रियों का कैलकुलेशन है ना, तो वहाँ पे उसके हिसाब से ये ग्रह की डिग्री अभी ज़्यादा ज़्यादा है, इसलिए सूर्य के पास आ नहीं पाए। अब यहाँ पे कंफ्यूज मत होना कि जब सूर्य के साथ वाले ही घर में बैठे हैं फिर तो सूर्य के साथ आ गए ना, तो अस्त हो जाना चाहिए। नहीं, सौर मंडल में क्या होता है कि अगर आपके सूर्य यहाँ है और कोई ग्रह यहाँ है, तो देखिए जो मैंने डिग्री बताई है, तो देखिए हो सकता है वो ग्रह इस लाइन, इस लाइन को अगर क्रॉस करेंगे, इस पेन को अगर क्रॉस करेंगे तो ही अस्त होंगे। तो यहाँ पे क्या हुआ कि कोई ग्रह बिल्कुल पेन के क्रॉस में आ गया तो वो अस्त हो जाएगा, क्योंकि ये डिग्री थी, डिग्री के पार, पार कर दी डिग्री तो अस्त हो गया। लेकिन कोई ग्रह बिल्कुल डिग्री से चिपक भी जाएगा तो अस्त नहीं होगा। अब जो ऐसा ग्रह होगा ना, देखिए कि ये जो बिल्कुल डिग्री से चिपका हुआ ग्रह है, तो आपको ये कुंडली में कैसा मिलेगा? तो देखिए ये कुंडली में यहाँ पे एक घर में बैठा हुआ मिलेगा, क्योंकि वो सौर मंडल की स्थिति है कि ग्रह इतनी दूर है, पर कुंडली में वो स्थिति इतनी दूर नहीं, एकदम पास की हो जाती है। दूर कौन सा ग्रह बैठा होता है जो कि बहुत ही दूर डिग्री पे बैठा होता है, शनि हमेशा दूर ही बैठे हुए मिलेंगे इसलिए आपको। तो यहाँ पे, तो यहाँ कंफ्यूज मत होना आप कि सूर्य के साथ बैठ गए हों तो सब अस्त हो गए हैं, ऐसा नहीं है। कुछ सॉफ्टवेयर वाली कुंडली में लिखा आता है तो ही अस्त होते हैं, अदरवाइज नहीं होते हैं। ये मैं आपको यहाँ पे समझाने की कोशिश कर रहा था, ठीक है। तो आसानी से आप समझ गए होंगे। बाकी मैं एक वीडियो उस पर बनाऊंगा प्लस माइनस का, बहुत लंबा वीडियो होगा वो, आपको बिल्कुल कैलकुलेशन समझना पड़ेगा उसमें, उसके बाद आप निकाल लेंगे। फिर आपको ये भी समझ में आएगा कि यहाँ पर ये चार डिग्री पे मंगल अस्त क्यों नहीं हुए और अट्ठाईस डिग्री पे शुक्र अस्त क्यों हो गए, ठीक है। अभी ये समझ लीजिए कि हमें सॉफ्टवेयर से देखना है। तो ये जो वीडियो था ये सूर्य से अस्त होने के ऊपर था कि कोई ग्रह जो है सूर्य से अस्त कैसे होता है और उस प्रकार कैसे देखा जाता है उसको। तो वीडियो आपको ये बहुत ही अच्छा लगा होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। यहाँ पे वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, दूसरों को भी ये ज्ञान पहुँचाइए। हम जन्म कुंडली देखने की पूरी सीरीज़ यहाँ पे सीख रहे हैं, अलग-अलग पार्ट में सीख रहे हैं। कोई ऐसे व्यूअर्स हो हमारे जो ये चैनल इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो, मेरे चैनल पे पहली बार आए हों, तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। पहले के वीडियो स्टार्टिंग से देखिए एक नंबर से, तब आपको ये वीडियो ज़्यादा समझ में आएगा। और मिलेंगे आपके साथ किसी नए वीडियो में नई टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, Om Sai Ram, जय माता दी, जय नवग्रह देवता की जय हो।
अगर आप भी अपनी जन्म कुंडली बनवाना चाहते हैं या दिखाना चाहते हैं और ओरिजिनल राशि रत्न और रुद्राक्ष खरीदना चाहते हैं तो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।